हेलो दोस्तों दोस्तों डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर label नाम का एक नया शो रिलीज़ हुआ है, या मैं यूँ कहूँ कि प्रीमियर होना शुरू हुआ है। फिलहाल तीन एपिसोड आए हैं एंड टोटल दस एपिसोड होंगे as per updates. Final confirmation नहीं है कि टोटल कितने एपिसोड होंगे, लेकिन इतना पता है कि प्रत्येक शुक्रवार को एक एक करके एपिसोड्स रिलीज़ होते चले जाएंगे। एंड पहले जो तीन एपिसोड हैं आधे आधे घंटे की लेंथ एंड कहानी कुछ यूँ है कि एक लड़का है प्रभा, जो एक ऐसी जगह से आता है, वाली नगर एक बदनाम एरिया है, मतलब अगर वहाँ पर कोई पला बड़ा है, पैदा हुआ है तो वो क्रिमिनल ही होगा, ऐसा वहाँ के लोगों का मानना है, कहना है, सोचना है। लेकिन यहाँ पर जो प्रभा है वो कुछ अलग करना चाहता है, अपने लोगों के लिए अपनी छवि को सही करना चाहता है दुनिया के सामने, एंड वो जज बनना चाहता है। एंड ये जो जज वाली बात है ये मुझे पता चली हॉटस्टार पर जब मैं यार समरी पढ़ रहा था, तब मुझे पता चला कि वो जज बनना चाहता है। बल्कि शो में तो हमको ये दिखाया गया कि वो एक लॉयर है एंड अपने लोगों के लिए वो कुछ करना चाहता है, जो लोग बिगड़े हुए हैं, जो क्रिमिनल हैं, उनको सही रास्ते पर लेकर आना चाहता है। लेकिन लॉयर वो लॉयर है वो ठीक है, लेकिन जज का क्या है ये तो भाई एक चीज़ है कि राइटिंग में डिटेलिंग पर यार काम नहीं किया गया, अच्छे से काम नहीं किया गया किया गया। एंड यहाँ पर जो कैरेक्टर है प्रभा है, प्रभा करण नाम है उसका, जो लॉयर है, लोगों के लिए केस केसेस वगैरह लड़ता है अपने लोगों के लिए। तो वो जो कैरेक्टर है उसके आगे पीछे जो चीज़ें चल रही है, उसके आगे पीछे की जो दुनिया है वही मुझे इंटरेस्टिंग लगी, वही मुझे इंगेजिंग लगी। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर जो और दूसरे कैरेक्टर्स हैं, जो और छपरी हैं, चमन झींगे हैं, जो क्रिमिनल हैं, जो लोगों को मार रहे हैं, उनके बारे में तो ज़रा भी काम नहीं किया गया, ज़रा भी डेवलप नहीं किया गया, ज़रा भी इस्टेब्लिश नहीं किया गया, ज़रा भी आप इन्वेस्ट नहीं हो पाओगे, कनेक्ट नहीं कर पाओगे। एंड एक चीज़ और यहाँ पर है, पहले तो मुझे hindi डबिंग में इशू लगता है क्योंकि सब टाइटल्स में चीज़ें समझ में आती है, लेकिन hindi डब का कुछ अलग ही इशू है। तो hindi डब को लेकर, hindi डब की वजह से समझ में नहीं आता कि ये एक्चुअली label है क्या। ये जो शब्द आपको बार बार सुनने को मिलेगा label, ये वो वाला label नहीं कि किसका स्टेटस कहाँ तक है, यहाँ पर label का अलग ही एक मतलब है। एंड एक, एक ही शब्द आपको और सुनने को मिलेगा स्केच। ये चीज़ें कुछ समझ में नहीं आती। उन्होंने जो डबिंग करी है वो मुझे अप टू मार्क नहीं लगे। मुझे यहाँ पर चीज़ों को, शब्दों को क्लियर करना चाहिए था कि एक्चुअली ये है क्या। तो मुझे label क्लियर नहीं हो पाया। पहले तो वो एक एनिमेशन था, मतलब एनिमेशन कह लो या नेगेटिव में वो वीडियो चल रही थी, तो वहाँ पर हमको देखने को मिला कि मतलब देखने को क्या मतलब सुनने को मिला कि label क्या है, किसी ने किसी को सुपारी दी तो वो label हो। लेकिन ये सबटाइटल से मुझे पता चला, लेकिन उन्होंने यहाँ पर जो hindi डबिंग में हमको सुनने को मिला वही क्लियर नहीं हो पाता कि label क्या है और स्केच क्या है। तो ये चीज़ें पहले अच्छे से काम नहीं किया गया। एंड इसके अलावा इस शो की जो राइटिंग वो उतनी खास अच्छी नहीं है, ट्रीटमेंट उतना कुछ खास अच्छा नहीं है। एंड यहाँ पर ना तो किसी भी तरह की कोई इंटेंसिटी, एक्साइटमेंट नहीं है। एंड इसकी जो दुनिया है वो इतनी भी ज़्यादा इंगेजिंग नहीं है, इतनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं कि आपको पूरी तरह से हुक एंड बुक करके रख पाए। पहले तीन एपिसोड मैंने देख लिया एंड चीज़ें ही क्लियर नहीं हो पाती मुझे। यहाँ पर हॉटस्टार पर जब मैंने समझी पड़ी प्रत्येक एपिसोड की कि इसमें चल क्या रहा है, तब मुझे तब मुझे पता चला कि प्रभा वकील है और जज बनना चाहता है। वकील है ये पहले ही समझ में आता है, शो को देखते ही समझ में आ जाता है कि वो वकील है, लेकिन जज बनना चाहता है ये मुझे यहाँ पर समरी पढ़ने के बाद पता चला।
तो ये चीज़ें ख़राब हैं, मतलब एक एक अच्छी राइटिंग की निशानी ये चीज़ें नहीं हो सकती हैं। तो ये मतलब यार कुछ भी कहने के लिए खास नहीं है, मतलब उस एक कैरेक्टर के आगे पीछे के अलावा कुछ भी यहाँ पर समझ में नहीं आता, इंटरेस्टिंग नहीं लगता, रिलेटेबल नहीं लगता, कनेक्ट नहीं कर पाओगे आप। तो पोटेंशियल के नाम पर मुझे ज़्यादा कुछ खास नज़र नहीं आ रहा है इस शो में। तो ये जब टाइटल ही क्लियर नहीं हो पाता कि label है क्या, तो क्या ही मैं कहूँ कि क्या यहाँ पर अच्छा होगा। तो भाई मैं तो वही ऑनेस्टली मैं देखता हूँ कि टोटल कितने एपिसोड होगी, लेंथ क्या होगी, उसके बाद ही मैं तय करूँगा कि इसको देखना है या नहीं देखना है। फिलहाल तो मैं यही कहूँगा कि मैं इसको नहीं देखूँगा। यहाँ पर कुछ गालियाँ हैं, कुछ किलिंग्स वगैरह होती हैं, तो मुझे लगता है कि एटलीस्ट छोटे बच्चों के साथ तो नहीं देखा जाना चाहिए। बाकी आप देख लो आपको कैसे देखना है। एंड फिलहाल तीन ही एपिसोड आए हैं तो आप क्या ही देखोगे, फाइनल एपिसोड का इंतज़ार करो तभी पता चलेगा कि एक्चुअली यहाँ पर क्या है। तो मुझे भाई शो एक एवरेज ही लगा, लेकिन चीज़ों पर डिटेलिंग पर और अच्छे से काम किया जाता तो शायद ये कुछ अच्छा देखने लायक बन सकता था। लेकिन मुझे यहाँ पर पोटेंशियल के नाम पर फील आ रहा है कि शायद कुछ अच्छा होगा, लेकिन उतना ज़्यादा भी नहीं लग रहा कि कुछ अच्छा ही निकल कर आएगा, क्योंकि पहले तीन एपिसोड में ही उन्होंने एक तरीके से हक दिया, तो मतलब कुछ समझ में नहीं आती, चीज़ें क्लियर ही नहीं हो पाती, तो क्या ही कहना कि आगे चल कर क्या होगा। तो वो जो एक्टर है जय, उसका काम मुझे थोड़ा अच्छा लगा जो प्रभाकरन के किरदार में है। बाकी तो यार बस ठीक ठाक ही थे, वो जो चमन झेंगे जो छपरी हैं वो एंड में एक, एक कत्ल भी करते हैं, तो मतलब समझ में नहीं आता कि वो एक गन लेकर जा सकते थे, सीधी सीधी गोली मार देते। लेकिन अब चूँकि hindi डबिंग इतनी ग्रेट है तो हमको ये पता चला कि अगर कोई चाकू से मारता है, ऐसे कुछ समझ में आया, मैंने गौर किया था सबटाइटल्स के दौरान कि कोई चाकू से मारता है तो वो लेवल वगैरह कुछ होता है, तो ये है। तो मतलब डबिंग ही अच्छी नहीं है। ऊपर से हम यही कहें, हम मैं तो यही कहूँगा, मैंने hindi में देखा, मैंने hindi में सुना है, मैं तो यही कहूँगा कि भाई चाकू लेके जा, सॉरी चाकू लेकर जाए गई ही क्यों, गन लेकर जाते, दूर से गोली मार दिया एंड खेल खत्म, क्या ही चल रहा है। तो भाई मुझे ये इन चीज़ों पर, इन लॉजिकल चीज़ों पर मुझे कुछ इशूज़ नज़र आए। आप देखो, आप खुद समझो, फिर आप मुझे बताओ कि यहाँ पर आपको क्या सही लगा, क्या गलत लगा, आप कितने मुझसे सहमत हैं, कितने नहीं हैं। तो मेरी तरफ से just two and half star out of five फिलहाल इन तीन एपिसोड्स के लिए। आप दस में से पूछें तो पाँच स्टार्स देखा है, लिख के बताना एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को। Video and this is NiteshAnand, thank you.